नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे सेंट्रीफ्यूगल पंप के हेड के बारे में। हेड होता क्या है, कितने प्रकार का होता है और पंप की नेम प्लेट पे जो डिटेल लिखी होती है उसका मतलब क्या होता है, वो सब हम आज इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, 200 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। और दोस्तों अगर आपका मोबाइल कंपैरिजन की वीडियो देखने में इंटरेस्ट है तो आप हमारे तीसरे channel technical think and achieve को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं हेड होता क्या है। हेड एक मैक्सिमम वर्टिकल हाइट है जहां तक पंप फ्लूइड को मूव यानी पहुंचा सकता है, यानी एक वर्टिकल हाइट जहां तक पंप फ्लूइड को पहुंचा सकता है। हेड को डिनोट किया जाता है दोस्तों एच के साथ और इसको मेजर किया जाता है एम यानी मीटर में। तो जैसे यहां पे हेड लिखा हुआ है 40 मीटर, तो अगर हम पंप का हेड यानी उसका हेड 40 मीटर से इंक्रीज करेंगे तो उसके फ्लो में कमी आ जाएगी, और अगर हम उसका हेड 40 मीटर से कम करेंगे तो उसका फ्लो बढ़ जाएगा। हर एक सेंट्रीफ्यूगल पंप का एक परफॉर्मेंस कर्व होता है जो कंपनी प्रोवाइड करती है, और उस परफॉर्मेंस कर्व में एक पॉइंट होता है बीईपी, उसकी फुल फॉर्म होती है बेस्ट एफिशिएंसी पॉइंट। उस पॉइंट पे वो पंप सबसे ज्यादा एफिशिएंसी देता है और वहां पे उस पॉइंट पे वो कितना फ्लो देगा और कितनी पावर कंज्यूम होगी वो भी हम उस परफॉर्मेंस कर्व में देख सकते हैं। परफॉर्मेंस कर्व पे भी आपको जल्दी एक वीडियो देखने को मिलेगी। दोस्तों अभी हम बात करते हैं पंप के डिस्चार्ज। डिस्चार्ज को डिनोट किया जाता है क्यू के साथ, और डिस्चार्ज का मतलब होता है कि पंप कितना फ्लूइड एक घंटे में आगे भेज सकता है, यानी पंप की एक कैपेसिटी है कि वो कितना फ्लो आगे एक घंटे में डिस्चार्ज कर सकता है। तो इसको मेजर किया जाता है एम क्यूब पर आवर या फिर लीटर पर सेकंड में। ये अलग-अलग पंप पे आपको अलग-अलग देखने को मिल जाएगा। दोस्तों 300 एम क्यूब पर आवर तो उसकी नेम प्लेट पे मेंशन है, मगर वो पंप एक्चुअल में कितना फ्लो हमको दे रहा है ये हम कैसे पता करेंगे? दोस्तों ज्यादातर पंप की डिस्चार्ज लाइन में एक फ्लो मीटर लगा होता है, जिससे हमको ये रीडिंग मिलती है कि वो पंप एक घंटे में कितना फ्लूइड आगे डिस्चार्ज कर रहा है। तो अगर फ्लो मीटर हमारे पास नहीं है तो जिस टैंक में भी हम फ्लूइड को भेज रहे हैं उस टैंक की हमको कैपेसिटी पता होनी चाहिए। जैसे यहां पे लिखा हुआ है हंड्रेड एम क्यूब, तो हमको क्या करना है, टाइम नोट करना है, पंप को स्टार्ट करना है और ये नोट करना है कि वो पंप कितने टाइम में उस टैंक को जीरो से लेके हंड्रेड लेवल तक उस टैंक को भर रहा है। तो अगर मान लीजिए पंप इस टैंक को हंड्रेड एम क्यूब तक भरने में बीस मिनट लेता है तो हम उसकी एक घंटे की कैपेसिटी उससे निकाल सकते हैं, यानी बीस मिनट में उसने फुल किया 100 एम क्यूब, यानी एक घंटे में वो 300 एम क्यूब इस टैंक में भर सकता है, यानी उसकी जो पंप की कैपेसिटी है फ्लो की वो है 300 एम क्यूब। तो इस तरीके से भी आप उसके फ्लो को निकाल सकते हैं। दोस्तों इसके बाद है इंपेलर डाया। दोस्तों किसी किसी पंप की नेम प्लेट पे उसका इंपेलर का डाया मेंशन किया होता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 280 mm, यानी उस पंप में जो इंपेलर लगा हुआ है उसका ओडी 280 है। ठीक है दोस्तों, और किसी किसी पंप में इंपेलर डाया मेंशन नहीं होता, उस पंप की जो टाइप होती है उसके जो डिजिट होते हैं वही इंडिकेट करते हैं इंपेलर के डाई की तरफ। इसके बाद है आरपीएम। आरपीएम पंप की नेम प्लेट पे मेंशन किए जाते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है 1440 या फिर 2900। तो जितने आरपीएम का पंप होगा तो उसके ऊपर उतने ही आरपीएम की मोटर लगाई जाएगी। इसके बाद है टाइप। टाइप दोस्तों हर एक पंप की नेम प्लेट पे मेंशन होता है, जैसे यहाँ पे मेंशन है सीपीएचएम 150, तो ये 150 जो है ये पंप की डिस्चार्ज लाइन का साइज है और ये 40 है उसके इंपेलर के डाई की तरफ इंडिकेट करता है, यानी 40 सेंटीमीटर, यानी उसका जो इंपेलर डाया है वो 400 mm के अराउंड होगा। इसके बाद आता है साइज। दोस्तों हर एक पंप की नेम प्लेट पे उसका साइज भी मेंशन होता है और साइज में लिखा है यहाँ पे 150 इंटू दो सौ, और ये जो साइज होता है ये पंप की सक्शन और डिस्चार्ज लाइन का साइज होता है। 150 है उसकी डिस्चार्ज लाइन का साइज और 200 है उसकी सक्शन लाइन का साइज। दोस्तों अभी हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ हेड के बारे में। हेड चार प्रकार के हैं, suction head, delivery head, static head और मैनोमेट्रिक हेड। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सक्शन हेड के बारे में। सक्शन हेड क्या है? जिस संप से हम पानी को लिफ्ट कर रहे हैं और जो उसमें पानी है उस पानी का जो ये फ्री सरफेस पॉइंट है, इस पॉइंट से लेके पंप की सेंटर लाइन तक का जो ये डिस्टेंस है इसको बोलते हैं सक्शन हेड और इसको डिनोट किया जाता है एचएस के साथ। इसके बाद है डिलीवरी हेड। डिलीवरी हेड क्या है दोस्तों? पंप की सेंटर लाइन से लेके जिस टैंक तक वो पानी को लिफ्ट कर रहा है, जिस लेवल तक उसको लिफ्ट कर रहा है, वहां पे पानी का जो फ्री सरफेस पॉइंट है, यानी ये वाला पॉइंट यहां से लेके पंप की सेंटर लाइन तक यहां तक का जो डिस्टेंस है इसको बोलते हैं डिलीवरी हेड और इसको डिनोट किया जाता है एचडी से। इसके बाद है दोस्तों स्टैटिक हेड। स्टैटिक हेड क्या है? सक्शन हेड और डिलीवरी हेड का जो सम है उसको बोलते हैं स्टैटिक हेड, यानी यहां से लेके संप में जो पानी है इस फ्री सरफेस से लेके यहां से लेके जहां तक वो पानी को लिफ्ट कर रहा है, यानी H S plus H D अगर हम करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, स्टैटिक हेड। तो इसको डिनोट किया जाता है एच एस से। इसके बाद है दोस्तों मैनोमेट्रिक हेड। मैनोमेट्रिक हेड क्या है?
Head given by impeller minus losses, यानी लॉसेस को निकाल के जो एक्चुअल हेड हमें इंपेलर द्वारा दिया गया है उसको बोलते हैं दोस्तों मैनोमेट्रिक हेड। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी है तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.